क्या अब जानते हैं कि हजारों साल पहले समुद्र भयानक और जानलेवा जीवों से भरा हुआ था। ये समुद्री जीव आकार में बहुत बड़े, खतरनाक और डरामने थे लेकिन हमारे पास इनकी बहुत कम जानकारी है। इसलिए आज भी ये जीव रहसे बने हुए हैं। तो चलिए जानते हैं इन खतरनाक सी मॉंस्टर्स के बारे में। डैकोसॉरस को उसकी खोपड़ी के आकार की वज़े से गौद्जिला के नाम से भी जाना जाता है। ये समुद्री जीव मगरमच की तरह दिखने वाली एक बहुत बड़ी मचली थी जो 16 फीट लंबी थी। डैकोसॉरस यूरोप, नौर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका और रश्या में पाई जाती थी। इसके दाथ बहुत ही नोकीले और तेज धारदार होते थे। जिसके मदद से ये एक ही बार में अपने शिकार के कई टुकड़े कर देती थी। थेलसॉमेडॉन थेलसॉमेडॉन आकार में बहुत बड़ा प्री हिस्टॉरिक जीव था जिसके लंबाई 40 फीट तक होती थी। ये अपनी लंबी गर्दन के लिए जाना जाता था। ग्रीक में थेलसा को समुद्र और मेडॉन को भगवान या शासक कहते हैं जिसका अर्थ है समुद्र का भगवान। इसके फॉसिल्स सबसे पहले यूएसे में पाई गए। टिक्टैलिक का शरीर मचली और सिर मगरमच की तरह होता था। वेज्ञानिकों का मानना है कि ये 375 मिलियन साल पहले समुद्र की गहराई में राज करती थी। इसकी लंबाई 9 फीट और वजन करीब 23 किलो तक का होता था। शैस्टासॉरस को अभी तक धर्ती पर पाया जाने वाला सबसे बड़ा इच्थायसौर माना जाता था। ग्रीक भाशा में इसका मतलब फिश लिजार्ड होता है। ये कैलिफोर्निया, ब्रिटिश कोलंबिया और चीन में पाया जाने वाला एक समुद्री जीव था। शैस्टासॉरस करीब 220 मिलियन साल पहले समुद्र में राज किया करता था। इसकी लंबाई 55 फीट थी और वजन करीब 35 टन होने का दावा किया जाता है। टाइलोसौरस टाइलोसौरस एकलोता सबसे बड़ा और खतरनाक मौसासौरस था। मसासौरस यानी सबसे भयानक समुद्री रेप्टाइल जिसके लंबाई 33 से 49 फीट तक की होती थी। ये एक बहुत ही खुंकार मांसा हारी जीव था जो अपने शिकारी को मूँ में दबोच कर खा जाता था। आज के लिए बस अतना ही वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करें जैहन दोस्तों।